एक गांव में एक बूढ़ी दाई माँ रहती थी। दाई माँ का असली नाम यशोदा था। दाई माँ अपने काम में इतनी होशियार थी कि बड़े बड़े डॉक्टर भी उनको हाथ जोड़कर नमस्ते करते थे। दाई माँ यूपी के मथुरा शहर के पास छोटे से गांव की रहने वाली थी। बचपन में एक महामारी में दाई माँ के माता पिता का स्वर्गवास हो गया था। इस दुनिया में दाई माँ का केवल एक छोटा भाई था। दाई माँ ने अपने छोटे भाई को माँ बाप दोनों का प्यार दिया था, आकार और उसे पढ़ा लिखा कर एक कामयाब आदमी बना दिया था। दाई माँ ने अपना सारा जीवन अपने छोटे भाई को समर्पित कर दिया था। सही समय देखकर दाई माँ ने अपने छोटे भाई का अच्छे परिवार में विवाह किया। छोटे भाई का नाम कन्हैया था। दाई माँ अपने काम में इतनी होशियार थी कि उनके गांव और आसपास के गांव में उनका नाम और सम्मान था। लोग दूर दूर से उनके पास आते थे। लड़का पैदा हो या लड़की, दाई माँ को सब दिल खोलकर उपहार दिया करते थे। छोटे भाई की शादी के बाद दाई माँ के दुख के दिन शुरू हो गए। छोटा भाई अपनी पत्नी का गुलाम बन गया। उस पत्नी दाई माँ से नफरत करती थी। वह पति की संपत्ति में दाई माँ को हिस्सा नहीं देना चाहती थी। दाई माँ कृष्ण भगवान की सच्ची भक्त थी, इसलिए वह जन्माष्टमी से वन दिन पहले मथुरा के कृष्ण मंदिर में जाती थी और जन्माष्टमी के दूसरे दिन घर आती थी। इसी बात का फायदा उठाकर दाई माँ का छोटा भाई अपनी पत्नी के कहने से गांव की सारी संपत्ति, बड़ा मकान बेचकर पत्नी के साथ शहर भाग जाता है। गांव वाले दादी माँ का सम्मान करते थे, इसलिए पूरा गांव मिलकर दाई माँ को एक छोटा सा मकान बनाकर रहने के लिए दे देते हैं। किसी न किसी के घर से दाई माँ के लिए खाना तो आ ही जाता था। दाई माँ बूढ़ी होने लगी थी, इस वजह से बीमार रहती थी। दाई माँ के जीवन में अकेलापन था। एक गिलास पानी पीने तक के लिए दाई माँ को दूसरे के सहारे की जरूरत पड़ने लगी थी। सर्दी की रात दाई माँ का कोई दरवाजा खटखटाता है। दाई माँ जैसे ही दरवाजा खोलती है, एक आदमी उसके पैरों में गिर जाता है। बोलता, दाई माँ मेरे साथ चलो, मेरी पत्नी को बच्चा होने वाला है, आसपास कोई डॉक्टर नहीं मिल रहा, मुझे पता है आप बहुत होशियार हो, आप मेरी पत्नी की जान बचा सकती हो। दाई माँ बीमार थी, फिर भी उस पर तरस खाकर उसके साथ चल देती है। उस आदमी की पत्नी दाई माँ की सहायता से एक बहुत सुंदर सी लड़की को जन्म देती है। वह आदमी खुश होकर दाई माँ को बहुत सा उपहार देता है और पैसे देता है और बोलता है, दाई माँ आज की रात में आपकी दावत करूंगा और सुबह जल्दी आपके गांव छोड़ दूंगा। उसी रात उस आदमी के आंगन के कोने में एक कुत्तिया सुंदर बच्चों को जन्म देती है। उन बच्चों में एक बच्चा बहुत सुंदर था, बिल्कुल काले रंग का। दाई माँ को कुत्ते का बच्चा पसंद आ जाता है और उस आदमी से बोलकर उस कुत्ते के बच्चे को पालने के लिए अपने घर ले आती है। उस कुत्ते के बच्चे का नाम भीम रखती है। देखते देखते भीम कुत्ता बड़ा हो जाता है। पूरे गांव और आसपास।
के इलाके में भीम कुत्ते जैसा मजबूत हट्टा कट्टा कुत्ता नहीं था। गांव के लोग भी भीम कुत्ते को प्यार करने लगे थे क्योंकि भीम कुत्ता गांव की गाय भैंसों को चुगाने ले जाता था और शाम को इकट्ठा करके उनको घर लाता था और गांव में भीम कुत्ते की वजह से कोई चोर भी घुसने की हिम्मत नहीं करता था। किसी खूंखार जंगली जानवर को भी भीम गांव में घुसने नहीं देता था। भीम कुत्ते की वजह से दाई माँ के जीवन का अकेलापन दूर हो गया था।